नमस्कार, मेरा नाम नीरज है।
नमस्कार। और मेरा नाम है त्विशा।
समुद्र किनारे एक दिन के भाग दो में आपका स्वागत है। यह इकाई आपकी गणित की पाठ्यपुस्तक में कक्षा दो में दी गई है। पिछले भाग में हमने चीज़ों को समूह में गिनना सीखा। क्या आप बता सकते हैं कि हमने किन चीज़ों को गिना था?
हाँ जी, मुझे याद है, हमने समुद्र किनारे रखी चीज़ों को गिना था, जैसे नारियल, नाव और गुब्बारे।
अरे वाह, आपको तो सब याद है। बच्चों, आपको भी समूह में गिनना याद ही होगा। आइए देखते हैं एक और प्रश्न को। दस के समूह में आने वाली वस्तुओं को पता करके सूची बनाइए। क्या आप बता सकते हैं कि कौन सी चीज़ें दस के समूह में आती हैं?
एक मैं बताऊँ,
हाँ हाँ बताओ।
पेंसिल, वे एक डिब्बे में दस होती हैं।
अरे वाह, बिल्कुल सही। और और कुछ सोच सकते हैं आप?
और रंग बिरंगे कागज़, वे भी तो एक पैकेट में दस होते हैं।
हाँ, हो सकते हैं। बच्चों, तीसरी चीज़ आपको खुद सोचकर लिखनी है। पेंसिल के अलावा भी कुछ चीज़ें डिब्बों में आती है, जैसे कुछ फल। तो ईशा, क्या आपने कोई फल डिब्बे में देखा है?
हाँ, मैंने चीकू डिब्बों में देखे हैं।
हम्म, क्या बात है। चलो इसी बात पर सुनते हैं स्वादिष्ट चीकू की कहानी। मनोज चीकू बेच रहा है।
चीकू ले लो चीकू, चीकू ले लो चीकू।
बिल्कुल इसी तरह उसने चीकुओं को थालों में रखा हुआ है। हर एक थाल में दस चीकू हैं। कितने?
दस।
हाँ, तो अगर हमें सारे चीकुओं की संख्या पता करनी है तो हम क्या करेंगे?
चीकू की संख्या बताने के लिए मुझे पहले इन थालों को गिनना पड़ेगा। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। यहाँ आठ थाल हैं।
हम्म, और एक थाल में दस चीकू हैं, तो आठ थालों में कितने होंगे?
आठ थालों में होंगे दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी। अस्सी चीकू।
अरे वाह, बिल्कुल सही। अब आप भी चीकुओं को थालों में रखकर बेचने में मनोज की सहायता कीजिए। 25 चीकुओं को थालों में रखना है। 10 चीकुओं के डैश थाल और डैश चीकू शेष। बताओ 10 चीकू के कितने थाल बनेंगे?
दो थाल पूरे भरेंगे और पाँच चीकू बच जाएँगे।
सही कहा आपने। बच्चों, इसी तरह आपको इस प्रश्न के बाकी के भाग भी करने हैं। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। इसका शीर्षक है
आओ मिलान करें।
हम्म इस तालिका में एक तरफ़ लिखी है चीकुओं की संख्या और दूसरी तरफ़ है चीकुओं के चित्र। आपको रेखा खींचकर संख्या का सही चित्र से मिलान करना है। सबसे पहले क्या लिखा है?
अस्सी चीकू।
हम्म अस्सी चीकू मतलब आठ थाल। देखो, आठ थाल वाला चित्र कौन सा है?
पहले में है पाँच थाल, ये नहीं है। दूसरे में दो थाल, ये भी नहीं है। तीसरे में देखते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। आठ थाल यही है।
हाँ तो अब हम कुछ इस तरह मिलान करेंगे। इसी तरह अगला भाग देखते हैं। इस भाग में लिखा है बहत्तर चीकू। मतलब?
मतलब सात थाल और दो चीकू और।
हम्म पहले भाग में है पाँच थाल, दूसरे में दो, तीसरे में आठ और आखिरी में है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। सात थाल और दो चीकू अलग। तो इसी से हम बहत्तर को मिला देंगे। बाकी दो भाग।
बाकी दो सवाल हम अपने आप कर लेंगे, है ना दोस्तों?
इसका मतलब आपको समूह में गिनना समझ आ ही गया।
हाँ आ गया। अब कुछ खेल खिला दो ना।
हाँ, खिलाती हूँ खिलाती हूँ। खेल का नाम है blocks और पट्टियों का खेल। इस चित्र को देखिए। क्या आप बता सकते हैं कि इस ब्लॉक स्टिक में कितने blocks हैं?
हाँ हाँ क्यों नहीं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस।
इस ब्लॉक स्टिक में दस blocks हैं।
तो हम कह सकते हैं कि एक ब्लॉक स्टिक बराबर है दस blocks के, है ना?
हाँ।
चलिए इसी तरह की एक और पट्टी को देखते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि इस पट्टी में कितने खाने हैं?
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस।
इसका मतलब एक दस की पट्टी बराबर है दस खाने या दस इकाइयों के। तो त्विशा, आप मुझे बताओ कि दस दस की दो पट्टियां कितने blocks के बराबर होंगी?
एक पट्टी दस की, तो दो पट्टी हुई बीस की।
हम्म, सही कहा आपने। आओ अब इसी तरह का अभ्यास करते हैं। आप तैयार हैं?
जी हाँ।
इस चित्र को देखिए और बताइए कि इस चित्र में कितनी ब्लॉक स्टिक्स हैं और कितने blocks अलग से हैं।
इस चित्र में तीन ब्लॉक स्टिक्स हैं और इनके अलावा चार blocks अलग से हैं।
हम्म, सही कहा। अगर मैं आपसे पूछूं कि यहाँ कुल blocks कितने हैं?
तीन ब्लॉक स्टिक मतलब दस, बीस, तीस। इसके अलावा चार blocks अलग से हैं। तीस और चार
इकतीस, बत्तीस, तैंतीस और चौंतीस। तो ये हुए चौंतीस blocks. यहाँ कुल चौंतीस blocks हैं।
ये तो बहुत आसान था, और पूछो।
अच्छा, तो अब इस चित्र में देखकर बताओ कि यहाँ कितने blocks हैं?
इस चित्र में मुझे दिख रही है पांच ब्लॉक स्टिक्स और तीन blocks और।
पांच ब्लॉक स्टिक्स का मतलब है पचास ब्लॉक और तीन blocks और कुल मिलाकर हुए तिरपन blocks, है ना?
हाँ हाँ।
अरे वाह, इतनी जल्दी समझ गए आप। तो बच्चों, बाकी के blocks की संख्या आपको खुद पता लगानी है और दिए गए स्थान में लिखनी है। blocks गिनने के बाद अब समय है एक तालिका भरने का। दी गई तालिका को ध्यान से देखिए। इसमें आपको कुछ blocks या इकाइयाँ दी गई हैं। आपको blocks की संख्या के अनुसार 10 की पट्टियाँ और इकाइयाँ लिखनी है। जैसे सबसे पहले लिखा है 24। 24 में 10 की कितनी पट्टियाँ होंगी?
दो पट्टियाँ।
हम्म, और इकाइयाँ कितनी होंगी?
चार।
हम्म, तो हम 10 की पट्टियों वाले खाने में लिखेंगे दो और इकाइयों वाले खाने में लिखेंगे इसी तरह अगली संख्या देखते हैं।
दो। चार। अगली संख्या है छत्तीस। छत्तीस मतलब छः और तीस।
तीस में तीन दस की पट्टियां और छः इकाई, है ना?
हाँ।
बच्चों, अब आप बाकी की संख्याओं के अनुसार इस तालिका को पूरा कीजिए। दस की पट्टियों को समझने के लिए आप दस दस तीलियों या दातुनों के गट्ठर भी बना सकते हैं। जैसा हमने पिछली कक्षा में किया था, बिल्कुल वैसे ही। क्या आपको याद है कि आपने पिछली कक्षा में कहाँ तक की गिनती सीखी थी? सौ तक की। सौ को हम कह सकते हैं शतक। तो अगली गतिविधि है हमारी शतक से संबंधित। शतक यानी सौ, है ना?
हाँ।
अगर हम 10 blocks वाली 10 पट्टियों को एक साथ रखें तो इसमें होंगे 100 blocks यानी शतक। क्या हम इसे ऐसे भी कह सकते हैं कि वे 100 इकाइयां हैं?
हाँ।
बिल्कुल कह सकते हैं। अच्छा, तो अब हम शतक की बात करेंगे। इस चित्र को देखिए, इसमें 100 blocks हैं। ये blocks दो रंग के हैं। कौन से दो रंग?
पीले और लाल।
हम्म, तो बताओ पीले blocks कितने हैं?
पीले blocks की सात पट्टियाँ हैं, मतलब
सत्तर blocks. और लाल blocks?
लाल blocks की तीन पट्टियाँ हैं, मतलब तीस blocks.
हम्म, और कुल सौ इकाइयाँ या इसे हम कह सकते हैं दस की दस पट्टियाँ। अब अगला शतक देखते हैं। त्विशा, आप बताओ कि इसमें पीले blocks कितने हैं?
इसमें मुझे पाँच पीले पट्टियाँ दिखाई दे रही हैं, मतलब पचास blocks.
हम्म, बहुत अच्छे। इसी तरह लाल इकाइयाँ भी बताओ।
यहाँ लाल रंग की भी पाँच पट्टियाँ हैं, मतलब पचास लाल इकाइयाँ।
हम्म, ठीक कहा आपने। इस शतक के नीचे दिए गए रिक्त स्थानों को कुछ ऐसे भरा जाएगा। पचास पीली इकाइयाँ एवं पचास लाल इकाइयाँ, पाँच पीली दस की पट्टियाँ एवं पाँच लाल दस की पट्टियाँ, कुल सौ इकाइयाँ या दस की दस पट्टियाँ।
मुझे लगता है अब इसे हम आसानी से कर लेंगे। क्यों, ठीक कहा ना दोस्तों?
ठीक है ठीक है। तो बाकी के दो शतक और उनके रिक्त स्थान आप खुद भरेंगे, कर लेंगे ना?
हाँ हाँ।
तो त्विशा, आज हमने इस भाग में जाना कि हम कैसे समूह में गिन सकते हैं और गिन ही नहीं हम जोड़ भी सकते हैं, है ना?
हाँ।
तो बच्चों, इसी इकाई के अगले भाग में हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।
नमस्कार।